हेलो फ्रेंड्स, टापलस के वन अफ दा मोस्ट पॉपुलर और आप सभी के फेवरिट सीरियल अनुपमा में चल रहा है इन दिनों एक हाई वोल्टेज ड्रामा जहां सीरियल के रीसेंट ट्रैक को तो आप सभी कर रहे होंगे फॉलो तो वही शो का अपकमिंग एपिसोड बेहद ही दिल्चस्प होने वाला है जहां सीरियल अनुपमा की कहानी में आप देखने वाले हैं ये धमाके दार्ट्विस्ट जहां डिम्पल ने बर्खा के पहकावे में आकर अनुपमा से कहीं बहुत सारी कड़वी बाते और अनुपम में के बार में पता चलेगा तो बा डिम्पल को धक्के मार कर निकालेंगी घर से बाहर जी हां दोस्तों सूपर हे टीवी सीरियल अनुपमा के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि फाइनली अनुपमा का सब कुछ यहां उससे चीन चुका है ना छोटी रही पास ना नुचरहा पास और ना अब खुद की ही डैन्स अकैडमी रही जी हां दोस्तों यहां पर डिम्पल जो है वो अपनी सारी हदे पार कर देती है जहां वो अनुपमा के सामने ही कह देती है कि इस अकैडमी का नाम अनुपमा डैन्स अकैडमी से हटा के कोई और न जीज के लिए जो अपनी मा का सपोर्ट किया करता था उसके लिए स्टैन लिया करता था आज वही प्यारे बेटे ने समर्णे डिमपल की बत्तमीजियों पर चुप चाप खड़ा रहता है और सुनता रहता है उसने एक बार भी डिमपल को चुप नहीं करवाया और ये सब दे आने वाले ट्रैक में आप देखेंगे कि ये बार जब बार को पता चलेगी तो वह डिमपल की इस बत्तमीजी को बिल्कुल भी बरदाश नहीं कर पाएंगी वह हैरान रह जाएंगी कि डिमपल ने इतनी गिरी हुई हरकत करी है वह भी अनुपमा के साथ तो वहीं बार भी देखा ही दे अपनी उकार मुझे पहले से ही पता था ये लड़की समर के और इस घर के लायक तो बिल्कुल नहीं है चली जाएंगां से अब तेरा हम से और हमारे समर से कोई रिष्टा नहीं है तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि इतनी इंसर्ट करने के बार भी समर डिम पमा का साथ और दूर कर देगा डिमपल को अपनी लाइफ से और अपनी डान्स अकैर्मी से भी हमें कमें सेक्शन में कमें करके जरूर बताएं कि आपको भी लगता है समर ने यहां चुप रहे के बहुत बड़ी गलती की है और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें